Hello everyone, welcome to this channel. I am CS Ritu. आज का वीडियो है hindustan zinc लिमिटेड पे। hindustan zinc लिमिटेड के शेयर में आज ज़बरदस्त तेज़ी आई है। करंटली ये स्टॉक 5% तक बढ़ा हुआ है, 313 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। स्टॉक ने आज हाई का लेवल दिखाया है 317.5 रुपीज़ का। आज अच्छा ट्रेडेड वॉल्यूम है स्टॉक में। एनएसई पे इस टाइम तक अराउंड 17.31 लाख शेयर्स का ट्रेडेड वॉल्यूम है। नॉर्मली इस शेयर में इतना ट्रेडेड वॉल्यूम नहीं रहता है। पास्ट फ्यू डेज का ट्रेडेड वॉल्यूम अगर इस स्टॉक में देखें तो 2 से 3 लाख का ट्रेडेड वॉल्यूम है स्टॉक में रहता है, लेकिन कल 28 सितंबर को 11.4 लाख का ट्रेडेड वॉल्यूम स्टॉक में था और आज भी स्टॉक में अच्छा ट्रेडेड वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। तो क्यों ये तेज़ी स्टॉक में आई है, कंपनी की तरफ से क्या अनाउंसमेंट हुए हैं जिसकी वजह से स्टॉक में ये तेज़ी आई है, ये जानेंगे हम इस वीडियो में। सो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने आज कुछ अनाउंसमेंट किए हैं। ये अनाउंसमेंट कंपनी की तरफ से मार्केट आवर्स में ही हुए हैं। 1-5 पे एनएसई की वेबसाइट पे ये अनाउंसमेंट अपलोड हो गया था। कंपनी ने यह अनाउंस किया है आज की एक्सचेंज फाइलिंग में कि कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की आज मीटिंग हुई है और कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने इस मीटिंग में कमेटी ऑफ डायरेक्टर्स को ऑथराइज किया है एक अप्रोप्रिएट कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग एक्सरसाइज को एवेल्युएट करने के लिए, और इस एवेल्युएशन से क्या होगा, शेयर होल्डर्स की वैल्यू अनलॉक होगी। इस कंपनी की अगर बात करें तो Hindustan zinc limited Vedanta group की कंपनी है। वेदांता ग्रुप में भी न्यूज़ आई हुई है कि कंपनी अपने 4 बिजनेसेस को demerge कर सकती है। अब उसी टर्म्स में hindustan zinc लिमिटेड की तरफ से भी अनाउंसमेंट हुआ है। Hindustan zinc limited Vedanta group की सब्सिडरी कंपनी है। वेदांता ग्रुप इस कंपनी में अराउंड 69% का स्टेक होल्ड करती है। Hindustan zinc limited zinc, lead, silver business में डील करती है। ये company second largest integrated zinc producer है और फिफ्थ लार्जेस्ट सिल्वर प्रोड्यूसर है। जिंक मार्केट में इंडिया में इस कंपनी का 75% तक का मार्केट शेयर है और कंपनी का हेडक्वार्टर उदयपुर में है, जहां पर कंपनी की जिंक लेड माइंस भी लोकेटेड हैं और कंपनी के smelting complexes across the state of Rajasthan फैले हुए हैं। आज जो अनाउंसमेंट हुई है कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की तरफ से, उसमें कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने कमेटी ऑफ डायरेक्टर को ऑथराइज किया है वैल्यू अनलॉकिंग मेजर को एवेल्युएट करने के लिए। सो ये कंपनी कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग करना चाहती है और उससे वैल्यू अनलॉकिंग करना चाहती है अपने शेयर होल्डर्स के लिए। कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने इस प्रेस रिलीज में ये बताया है कि कंपनी के स्केल, नेचर और potential opportunities across different businesses को देखते हुए इस कंपनी को एक कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू करना चाहिए अपने कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर का, अपनी पोटेंशियल वैल्यू को अनलॉक करने के लिए। और इसी मैटर में आज कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का डिटेल डिस्कशन हुआ है और एवेल्युएशन के बाद कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का आइडिया ये है कि सेपरेट लीगल एंटाइटीज बनाई जाएं जिंक लेड बिजनेस करने के लिए, सिल्वर बिजनेस करने के लिए एंड रिसाइकलिंग बिजनेस करने के लिए। सो ये कंपनी भी स्पिन ऑफ करना चाहती है अपने 3 बिजनेस को, ये कंपनी भी demerge करना चाहती है। और इसी आइडिया के लिए कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने कमेटी ऑफ डायरेक्टर को ऑथराइज किया है कि वो एवेल्युएट करें और रिकमेंड करें कि क्या ऑप्शन अवेलेबल हैं और क्या ऑल्टरनेटिव अवेलेबल हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को वैल्यू अनलॉकिंग करने के लिए। अब कंपनी की जो कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग होने वाली है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? सबसे पहला ऑब्जेक्टिव है इस कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग का कि कंपनी के स्टेक होल्डर्स की वैल्यू अनलॉकिंग हो और ऐसे बिजनेस क्रिएट किए जाएं जो कि मार्केट की अपॉर्चुनिटीज़ को बेटर कैपिटलाइज कर पाएँ और लॉन्ग टर्म ग्रोथ को डिलीवर कर पाएँ।
इन सभी कंपनीज का डिस्टिंक्ट इन्वेस्टमेंट प्रोफाइल बनाया जाए इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करने के लिए। सस्टेनेबिलिटी गोल्स पे भी फोकस करना इस कॉर्पोरेट रीस्ट्रक्चरिंग का एक ऑब्जेक्टिव है। इसके अलावा appropriate capital structure, appropriate capital allocation और इस रिस्ट्रक्चरिंग का लास्ट ऑब्जेक्टिव कंपनी ने बताया है कि अपनी कोर कॉम्पिटेंसीज को शार्पन करे और कंपनी के रिसोर्सेज का अप्रोप्रिएट अलाइनमेंट करे कंपनी के ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए। और कंपनी की मैनेजमेंट ने यहाँ पर यह भी कहा है कि कंपनी एक्सटर्नल एडवाइजर भी अपॉइंट करेगी इन ऑप्शंस को एवेल्युएट करने के लिए, असिस्ट करने के लिए, और इस मैटर में adequate disclosure company time to time करती रहेगी। अब ये न्यूज़ इस कंपनी के लिए क्या पॉजिटिव है या नेगेटिव है? मेरे व्यू के हिसाब से ये न्यूज़ इस कंपनी के लिए पॉजिटिव है because as we all know Vedanta group का ह्यूज डेट है। वेदांता ग्रुप के प्रमोटर का अराउंड 6.4 बिलियन डॉलर का डेट है। सो उसकी वजह से भी उनको कुछ एसेट्स को सेल ऑफ करना पड़ेगा। सो अगर वेदांता ग्रुप की कंपनीज अपने डिफरेंट बिजनेसेस को सेपरेट कर लेती है तो उनके लिए चूज करना इजी होगा कि उनको किस बिजनेस को होल्ड ऑन करना है और किस बिजनेस को सेल ऑफ करना है। सो वेदांता ग्रुप के लिए ये न्यूज़ पॉजिटिव है बिकॉज इससे उनके डेट को रिड्यूस करने में उनको हेल्प मिलेगी। और रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए भी ये न्यूज़ पॉजिटिव है बिकॉज उनके लिए भी यहाँ पर वैल्यू अनलॉकिंग होगा। But as we all know Hindustan Zinc Limited में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी अराउंड 29.54% का स्टेक होल्ड करती है। सो Hindustan Zinc लिमिटेड अगर कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग का प्लान लेके आती है तो उसके लिए Hindustan Zinc लिमिटेड को गवर्नमेंट का अप्रूवल भी लेना होगा। सो ये लेटेस्ट अपडेट है Hindustan Zinc लिमिटेड के लिए, जिसकी वजह से आज स्टॉक में तेजी आई है। आपका क्या व्यू है ये spin off Hindustan Zinc Limited के लिए क्या पॉजिटिव न्यूज़ है? कमेंट करके अपना ओपिनियन हमें ज़रूर बताइए। एंड वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए ताकि हमें मोटिवेशन मिले। सब्सक्राइब करिए। Thank you.